तो आज की क्लासेस में हम लोग डिस्कशन करेंगे कवकक्षम जीवाणु या फिर एक्टिनोमाइसिटीज जीवाणु क्या है। तो एक्टिनोमाइसिटीज या फिर कवकक्षम जीवाणु क्या है, या इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, माउल्ड बैक्टीरिया ओवर एक्टिनोमाइसिटीज। इससे पहले वाले क्लासेस में हम लोगों ने देखा था कि नीलहरी शैवाल और बैक्टीरिया में क्या अंतर है, एंड दूसरा टॉपिक जो कवर किया था उसको क्या कहते हैं, माइकोप्लाज्मा। तो बेसिकली ये दो टॉपिक हम लोगों ने क्या किया था, कल के क्लासेस में डिस्कशन किया था। और तो आज की क्लास में हम देखेंगे कि कवकक्षम जीवाणु या फिर एक्टिनोमाइसिटीज क्या होता है। तो सबसे पहले इसमें देख लेंगे, ये जीवाणु एक कोश की साइजोमाइसिटीज वर्ग का एक्टिनोमाइसिटेल्स गण के सदस्य होते हैं। मतलब ये किस वर्ग से बिलोंग करते हैं, तो ये इस वर्ग से बिलोंग करते हैं जिसका नाम है साइजोमाइसिटीज। साइजोमाइसिटीज एक वर्ग है, इसी वर्ग से क्या करते हैं, ये कवकक्षम जीवाणु बिलोंग करते हैं। और इनके श-, इनके गण क्या है, तो इनका जो गण है वो हो जाएगा एक्टिनोमाइसिटेल्स, ये इनका क्या हो जाएगा, गण हो जाएगा। अब हम देखेंगे कि एक्टिनोमाइसिटीज के क्या जनरल करेक्टर, इसके क्या सामान्य लक्षण है। ठीक है, तो इसके लक्षण की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है जनरल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ एक्टिनोमाइसिटीज। तो इनके सामान्य लक्षण जो होते हैं वो क्या होते हैं, निम्नलिखित होते हैं। चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से इनके लक्षण होते हैं। सबसे पहला है, ये कवक जाल के रूप में मिलने वाले जीव होते हैं। मतलब ये ऐसे कवक होते हैं जो जाल के रूप में क्या होते हैं, मिलते हैं। तो बेसिकली क्या होते हैं, ये जाल के रूप में हमें क्या होते हैं, मिलते हैं। ठीक है, दूसरा करेक्टर क्या है, जिनके तंतु पटहीन शाखित तथा लगभग 0.2 से लेकर के 1.2 माइक्रोन मीटर व्यास तक के होते हैं। मतलब ये क्या है कि ये इनके जो तंतु होते हैं वो पट्टेहीन होते हैं। पट्टेहीन का मतलब इसमें कोई इस प्रकार का पट्टी नहीं होता है, बट ये शाखित होते हैं, पट्टेहीन शाखित होते हैं। मतलब शाखित का मतलब इनमें ब्रांचेज होते हैं। और लगभग ये कितना व्यास होता है, लगभग कितना लंबा व्यास होता है, तो लगभग ये 0.2 से लेकर के 1.2, अ, माइक्रोन मीटर व्यास के होते हैं। थर्ड पॉइंट में क्या बताएंगे कि वास्तविक जीवाणु के भांति ये प्रोकैरियोटिक होते हैं। मतलब जिस प्रकार से वास्तविक जीवाणु था उसी प्रकार से ये भी क्या होते हैं, ये प्रोकैरियोटिक होते हैं। अब हम आगे की तरफ देख लेते हैं इसके अगले पॉइंट को। इसका अगला पॉइंट है, इनमें वास्तविक केंद्रक नहीं होता है। मतलब इसमें केंद्रक तो होता है बट वो जो केंद्रक पाया जाता है वो पूर्ण रूप से विकसित नहीं होता है। जैसे उसमें केंद्रक जाल, केंद्रक द्रव्य, ये सब डायरेक्ट उसके साइटोप्लाज्म में क्या होते हैं, पाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि इनमें जो केंद्रक होता है वो वास्तविक केंद्रक नहीं होता है। ठीक है, और क्रोमेटिन का कण कोशिका द्रव्य में क्या होता है, बिखरा होता है। मतलब इसमें जो क्रोमेटिन के धागे होते हैं वो क्रोमेटिन के धागे, धागे जो होते हैं वो डायरेक्टली उनके साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य में क्या होते हैं, तो कोशिका द्रव्य में वो बिखरे होते हैं। एंड इसके लास्ट पॉइंट बताएंगे कि ये क्या होते हैं, ये विखंडन द्वारा कायिक जनन को क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। इनमें बेसिकली जो होने वाले जनन होते हैं, जो रिप्रोडक्शंस होते हैं, वो कौन सा होता है, तो वो कायिक जनन को क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं और विखंडन जनन होता है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं इसमें कि अगली पॉइंट की।
तो अब हम बेसिकली अब हम इसके आगे देखेंगे, अब हम पढ़ेंगे जगत प्रोटिस्टा के बारे में, ठीक है। तो बैक्टीरिया वाला टॉपिक हम लोगों ने क्लियर कर लिया, ये नेक्स्ट टॉपिक हो जाएगा जिसका नाम होगा जगत प्रोटिस्टा। जगत प्रोटिस्टा को इंग्लिश में कहा जाता है किंगडम प्रोटिस्टा कहते हैं। ये किस किंगडम में आता है? तो प्रोटिस्टा किंगडम में आता है, ठीक है। तो प्रोटिस्टा क्या है, तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप जब पढ़े होंगे पांच जगत अवधारणा जिसको आर एच व्हिटेकर नामक वैज्ञानिक ने दिया था, तो उसमें पांच जगत आया था। पांच में कौन कौन था? जगत मोनेरा था, जगत प्रोटिस्टा था, जगत जगत कवक था और जगत प्लांट और जगत एनिमल, ये पांच जगत था। तो आज हम बात करेंगे जगत प्रोटिस्टा के बारे। जगत मोनेरा में बेसिकली हम लोगों ने बैक्टीरिया के बारे में पढ़ा। तो चलिए देखिए प्रोटिस्टा जो होता है, प्रोटिस्टा बताएंगे प्रोटिस्टा शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के किससे लिया गया है? तो प्रोटिस्टोज से लिया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए प्रोटिस्टा शब्द जो है किस भाषा से लिया गया है, तो प्रोटिस्टा शब्द जो होता है वो ग्रीक भाषा से लिया गया है। अब ग्रीक भाषा की किस शब्द से लिया गया है, तो ग्रीक भाषा के प्रोटिस्टोज शब्द से लिया गया है और से लिया गया है, ठीक है। जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो जिसका अर्थ होता है सर्वप्रथम। क्या होता है? सर्वप्रथम। प्रोटिस्टोज जो होता है इसका मतलब होता है सर्वप्रथम। यहाँ पे तीन प्रश्न बनेंगे। सबसे पहला प्रश्न क्या है कि प्रोटिस्टा शब्द किस भाषा से लिया गया है, तो कहेंगे ग्रीक भाषा, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या हो जाएगा कि इस ग्रीक भाषा की किस शब्द से लिया गया है, तो ये प्रोटिस्टोज से लिया गया है। अब तीसरा क्या होगा, इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है सर्वप्रथम, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जो प्रोटिस्टा शब्द है, प्रोटिस्टा शब्द को, इस वर्ड को सर्वप्रथम किसने यूज किया था, तो जो प्रोटिस्टा शब्द है, प्रोटिस्टा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हेकल ने सन अठारह ईस्वी में किया था। यानी प्रोटिस्टा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, तो हेकल नामक वैज्ञानिक ने किया था। किस सन में किया था, तो अठारह ईस्वी में किया था, ठीक है। यहाँ पे देखिए इतने ही दो दो पॉइंट में हम लोगों ने पांच प्रश्न को कवर किया। पहला क्या है, प्रोटिस्टा शब्द किससे लिया गया। दूसरा क्या है, ये किस भाषा से लिया गया है। तीसरा, जिस शब्द से लिया गया है उसका क्या अर्थ होता है। चौथा क्या हो जाएगा, ये किस प्रोटिस्टा शब्द का प्रयोग किस वैज्ञानिक ने किया है। और पांचवा क्या हो जाएगा, किस सन में किया है, ठीक है। आगे की तरफ हम देखें तो इसका अगला पॉइंट बताएंगे कि इन्होंने क्या किया था, प्रोटिस्टा को जगत मोनेरा में रखा था। यानी कि प्रोटिस्टा शब्द का प्रयोग अर्नेस्ट हेकल ने तो किया था, लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने एक और काम किया कि इस प्रोटिस्टा को इन्होंने जगत मोनेरा में रखा था, ठीक है। अब जगत प्रोटिस्टा के अंतर्गत कुछ एक कोशिकीय शैवालों एवं कवकों को छोड़ करके, मतलब जगत प्रोटिस्टा में एक कोशिकीय शैवाल को छोड़ दीजिए और कवक को छोड़ दीजिए, सभी एक कोशिकीय या अकोशिकीय जो होते हैं जीवों का इसमें अध्ययन किया जाता है। एक कोशिकीय या फिर अकोशिकीय जीवों का क्या करते हैं, इसमें अध्ययन करते हैं। किन किन चीज़ों को छोड़ करके, एक कोशिकीय शैवाल को छोड़ करके और कवकों को छोड़ करके बाकी सभी एक कोशिकीय अकोशिकीय जीवों का क्या करते हैं, इसमें अध्ययन करते हैं।
अब हम बात करेंगे जगत प्रोटिस्टा के क्या चीज़, तो जगत प्रोटिस्टा के सामान्य लक्षण, general characteristics of kingdom Protista. तो जगत प्रोटिस्टा के सामान्य लक्षण जो होते हैं वो निम्नलिखित हैं। पहला क्या है, ये मुख्यतः जलीय जीव है, मतलब ये जल में रहने वाले जीव है जो समुद्री जल में, स्वच्छ जल में तथा नम मृदा में क्या होते हैं, पाए जाते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि जगत प्रोटिस्टा के जितने भी ऑर्गेनिजम्स है ये प्रायः कहाँ रहते हैं, तो क्या बताएंगे, ये जो है पहली बात तो ये जलीय जीव है। दूसरी बात क्या बताएंगे, दूसरी बात बताएंगे ये कहाँ रहते हैं, ये समुद्र तथा समुद्री जल में रहते हैं और स्वच्छ जल में रहते हैं। और ये नम मृदा, नम मतलब जहाँ की भूमि क्या हो, एकदम नम हो, मृदा, तो नम मृदा में क्या होते हैं, पाए जाते हैं। और जंतु, अगला पॉइंट क्या बताएंगे, जंतु के शरीर में क्या होता है, परजीवी के रूप में। कुछ जंतु ऐसे भी होते हैं जिनके शरीर में ये परजीवी के रूप में क्या होते हैं, तो ये परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। अब हम इसके अगले करेक्टर की तरफ देख लेते हैं। अगला करेक्टर क्या है, अगला ही करेक्टर कि ये एक कोशिकी एकल या संघीय यूकैरियोटिक जीव होते हैं, मतलब ये एक कोशिकी जीव भी हो सकते हैं और ये मतलब ग्रुप में भी रख सकते हैं और सिंगल भी रह सकते हैं, ठीक है। तो एक कोशिकी यूकैरियोटिक होते हैं, सिंगल भी रह सकते हैं और ये ग्रुप में भी रह सकते हैं। तो ये हम क्या कह सकते हैं कि यह एक कोशिकी एकल या संघीय यूकैरियोटिक जीव होते हैं, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट बात करेंगे कि इनमें यदि कोशिका भित्ति पाई जाती, हालांकि इसमें कोशिका भित्ति पाई, अगर ये पाई जाएगी इनमें कोशिका भित्ति, तो वो कोशिका भित्ति जो होगा वो सेलुलोज का क्या होता है, बना होगा, ठीक है। यानी इनमें पाए जाने वाले कोशिका भित्ति सेलुलोज के क्या होते हैं, तो सेलुलोज के बने होते हैं, ठीक। तो देखिए इसका अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट है कि इसमें क्या होता है, केंद्रक जो होता है पूर्ण रूप से पाए जाते हैं, यानी इनमें केंद्रक जो होता है वो पूर्ण रूप से विकसित होता है। और इसके साथ इनमें जो सभी प्रकार के कोशिकांग होते हैं, इनमें सभी प्रकार की कोशिकांग जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, केंद्रक है, लवक है, डिफरेंट टाइप्स के जितने भी सेल ऑर्गन होते हैं बेसिकली इसमें क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तो इनमें सभी प्रकार की कोशिकांग क्या होते हैं, पाए जाते हैं। और एक खास बात यह है कि इनमें जो होता है सत्तर यस, यहाँ यस होगा, यहाँ पे क्या होता है सत्तर इस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। कितने इस प्रकार के, सत्तर एस। मैंने बताया था कि राइबोसोम बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, एक सत्तर एस होता है, दूसरा क्या होता है अस्सी एस होता है, ठीक। और इसके लास्ट पॉइंट बताएंगे इनमें क्या होता है, इनमें लैंगिक तथा अलैंगिक जनन दोनों प्रकार से हो सकते हैं, मतलब इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है और ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है, ठीक है। तो ये टॉपिक क्या था, तो आज का टॉपिक हम लोगों ने कवर किया जगत प्रोटिस्टा के बारे में। तो जगत प्रोटिस्टा क्या है और जगत प्रोटिस्टा के सामान्य लक्षण क्या है, ठीक है। अब हम बात करेंगे कल की क्लासेस से दो प्रश्न पूछेंगे जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो सबसे पहला इसमें प्रश्न है, पहला प्रश्न है कि निमोनिया रोग किस जीवाणु से उत्पन्न होता है। तो निमोनिया रोग जो होता है किससे होता है या किस जीवाणु से, यहाँ पे माइकोप्लाज्मा होगा, तो माइकोप्लाज्मा कर लीजिएगा, किस माइकोप्लाज्मा या किस से होता है। तो निमोनिया रोग किस जीवाणु से होता है मान लीजिए, तो किससे होता है उसका जो है कि नाम बताना है। और दूसरा प्रश्न क्या हो जाएगा, वनस्पति जगत का जोकर किसे कहते हैं। कल ही हम इसको बताए थे, हमने ये भी कहा था कि हो सकता है कि यही प्रश्न आपके मतलब ये टेस्ट में जो है कि आ जाए। तो बेसिकली आप बताएंगे वनस्पति जगत का जोकर किसे कहते हैं। इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे और वीडियो को लाइक करें और सर चैनल को सब्सक्राइब करें।